उपचुनाव को देखते हुए पुलिस विभाग हुआ सख्त। यूपी की सात विधानसभा सीटों में हो रहे उपचुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग के सख्त निर्देश दे रहे हैं, जिनका सख्ती से पालन करने के लिए जिला प्रशासन ने कमर कस रखी है। कुछ इसी के चलते कानपुर की घाटमपुर विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत बरीपाल से परास चौराहे के बीच पुलिस ने चेकिंग के दौरान कार सवार तीन लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से 20 लाख रुपए नकद बरामद हुए हैं, जिसकी जांच की गई तो बरामद रुपयों के दस्तावेज नहीं मिलने के साथ ही गिरफ्तार किए गए तीनों अभियुक्तों द्वारा सही जवाब भी नहीं मिला। आपको बता दें कि आगामी उपचुनाव के मद्देनजर घाटमपुर थाना क्षेत्र के बड़े छोटे चौराहों और मार्गों पर प्रशासन व पुलिस द्वारा लगातार चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है, जिसके चलते इस बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया गया। आगामी तीन नवंबर को उपचुनाव की विधानसभा की सीटों पर वोटिंग प्रक्रिया संपन्न कराई जाएगी, जिसके चलते जैसे जैसे वोटिंग का समय करीब आता जा रहा है, वैसे ही निर्वाचन आयोग और पुलिस विभाग अपनी शक्ति को बढ़ाने का कार्य करने में लगे हुए हैं।